अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप इस वीडियो में बोलूँगा आप लोगों को Grazing से पहले हमें क्या करना चाहिए और Grazing के बाद हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। तो वीडियो में बने रहना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना। मैं आपको बोलूँगा कि आज ना सुबह सुबह मैं पहले आ, आज मैं बोलूँगा आप लोगों को पहले पहले सुबह आज मूड ख़राब हुआ सुबह सुबह ही। जब मैंने इनको Grazing करने निकाला तो देखा क्या अंदर से एक लंगड़ा के चल रहा था एक बच्चा, तो उसकी टांग टूट गई है, वो भी फ्रैक्चर पूरा हड्डी हड्डी अलग हो गया। वो मैं आप लोगों को शाम को दिखाऊंगा जो उसके साथ हो गया है। तो उसको मैंने फिर वहीं फार्म पे रखा है। तो अब मैं बाई लाएगा उसके लिए दवाई, तो उसको फिर बाबन बस दवाई करेंगे और बांध के रखेंगे। तो मैं आप लोगों के साथ इसी वीडियो में शेयर करूंगा। तो फ़िलहाल मैं आप लोगों को बोलूँगा Grazing के बारे में और Grazing से पहले और Grazing के बाद में वीडियो में बने रहें। दोस्तों आप लोगों को पता है कि Grazing से पहले ये बंद होते हैं तकरीबन 20 मार्च तक या 15 मार्च तक, कहीं कहीं पे 20 मार्च के बाद भी छोड़ते हैं या 15 मार्च पे ही छोड़ते हैं। तो आपको पता है घास भी कम होता है, तो अगर आएगा भी घास बागों में होगा भी तो वो वाटर का घास होगा, उसमें ज़्यादा वाटर वाटर होता है। तो इसलिए आपको विंटर की फीड ज़ाया नहीं करनी है। इनको तकरीबन 10-15 दिन और 20 दिन फीड देनी चाहिए घास के बाद भी, क्योंकि अत मज अत घासस मज अज़किस आब ज़्यादा तो यमन छुनह सह मतलब लगान कहें, तथ मज वाटर ज़्यादा, सो छो तुम पयी, सह खसवुन घास। तो कोशिश गि करनी ताम दहन पंदहन वुहन दोहन फल दिनच, तो तिकाज यहुंद नफ्स रोज़ बराबर। तो बेयि अस वंदस मज यीचा मेहनत करान तो सो मेहनत गि ज़ाय गसनी कहें। तो और मतलब Grazing से पहले हमें एक काम करना है कि पहले ही वैक्सीनेशन करनी है या शेयरिंग करनी है। शेयरिंग भी ख़त्म किया करो ताकि आप आपके sheeps अच्छे रहे। इनका वूल तब तक आए जब जब मतलब पास्चर लैंड की तरफ ये जा जाते हैं तो तब तक इनका वूल भी आए ताकि इन ये मौसम में अच्छे रहे। तो दूसरे काम इनका वैक्सीन और शेयरिंग, तो ये हो गए दो काम। तो तीसरा काम होता है दोस्तों नाखून का काम, यम पाडर वनान नाखून का काम, मतलब इनके नाखून भी टेढ़े होते हैं, यमन नम वनान। तो अस पानस नम तुलन, अगर कोशिश करो तम नम शेरनच तो शेरन त पेवान ज़रूरी ताकि यिहंद पट रोजन साफ़, तथ मज रोज मलबह वलबह कहें। क्योंकि जब ये Grazing करने के लिए निकलते हैं उनमें से मिट्टी जाती है या छोटे छोटे पत्थर भी बैठते हैं, फिर इन ये लंगड़ा कर भी चलते हैं, उनसे इनको लगता है नीचे से, तो इसलिए वो साफ़ करने चाहिए। तो ये हो गई Grazing से पहले। तो Grazing के बाद अब जब Grazing करने छो, छोड़ते हो तो मुझे आज मुझे टेंशन नहीं है यहाँ की। पहले जब मैंने sheep farm खड़ा किया था तो अब नुकसान हुआ था, क्योंकि मैं बागों में ले जा रहा था या नीचे जहाँ से पानी का पानी सिस्टम है वहाँ से घास जल, जल्दी आता, तो यहाँ से घास जल्दी नहीं आ रहा है क्योंकि अभी अभी यहाँ से खुश्की ज़्यादा है, यहाँ पे पानी का सिस्टम नहीं है, यहाँ सिर्फ बारिश पे घास आता है, तो यहाँ पे कोई ख़तरा नहीं है। नीचे जो बागों में sheeps को डालते हैं उनको ख्याल रखना चाहिए, उनको दवाई साथ उठानी है, क्योंकि इसमें वो घास भी होता है जो जहर होता है। तो यथ अस वनान तील तो सोडर सो गि रलٲیِتھ थावٕنۍ बोतल खंड, सो गژھِ पानस सۭتۍ पकनावٕنۍ या फकہٕ खतर दवा कह सٕژن यिवान यमि सۭتۍ أسۍ कोशिश करो बचावनٕच। तो आपको वो काम ज़रूरी करना है ताकि आपके sheeps अच्छे रहे। तो ये ज़्यादा बागों में होता है जहाँ पर ज़्यादा घास हो जा आता है, तो वहीं पे ये ज़्यादा होता है। यहाँ से कोई टेंशन नहीं है क्योंकि यहाँ पे घास कम है। तो आपको मैं अब शाम को दिखाऊंगा उस sheep के साथ क्या हुआ। वो छोटा बच्चा था अभी, उसको बहुत बड़ा फ्रैक्चर आ गया। दोस्तों मेरी कोशिश यही रहती है वीडियो में आप लोगों तक वो वीडियो पहुंचाता रहूं जिस वीडियो में आप लोगों मतलब जो मैं सीखता हूं आप लोगों को बताता हूं, जो मुझे पता चलता है आप लोगों को बोलता हूं। तो इसीलिए मैं नहीं चाहता हूं आप लोग नुकसान मतलब नुकसान पे उठाए कि जिस तरह मैंने पहली दफ़ा पहले जब मैंने sheep farm खड़ा किया था तो तीन चार तकरीबन डेथ हुई थी ऑन स्पॉट। वहीं पे बाग में, कहीं बाग में या कहीं फार्म पे अचानक से फूल जाता है पेड़ और अचानक से, क्योंकि पता नहीं था इनको क्या करना है। इसीलिए मैं बोलता हूँ आप लोगों को <coughs> डॉक्टर के साथ राब्ता करो, दवाई साथ रखो, कोई हर्जा नहीं। तील तो सोडर रलाइत थाउन, कोई हर्जा नहीं, अपने साथ ही रखो, क्योंकि आप लोगों के sheeps अच्छे तरीके से बचे या ट्रीटमेंट जल्दी पहुँचे तो आपको नुकसान उठाना ना पड़े। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ, मेरी कोशिश यही रहती है जो मुझे पता चलता है, जो मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को वो बोलता हूँ। मेरी कोशिश यही रहती है कि आप लोगों तक कुछ पहुँचाता रहूँ। तो इसीलिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपको मैं अब शाम को दिखाऊंगा वापस जाने के बाद तो उसके साथ क्या हुआ है। मुझे उसका बड़ा दुख है, उसकी टांग ऐसे ऐसे हिल रही है ज़बरदस्त। तो अब मैं शाम को दिखाऊंगा आप लोगों को, मुझे वो टेंशन ज़बरदस्त है। तो अचानक पता नहीं उसको क्या हुआ है, अब वापस जाने के बाद आपके साथ शेयर करूंगा, आपको दिखाऊंगा उसको क्या ट्रीटमेंट करेंगे और आ, उसको कैसे बांधेंगे, वो तो बाद में पता चलेगा आप लोगों को।
आपको बोला था मैंने दोस्तों इसकी टांग टूट गई इस वाले की। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, ये वाली टांग है। तो देखो दोस्तों, ये बस ये ये यहाँ पे पूरी हाँ पूरी टूट गई है, देखो। अब मैं इसको क्या काम करता हूँ, मैंने दवाई सब लाई है तो अब अकेला हूँ मैं इस वक्त नमाज़ वमाज़ मैंने पढ़ी तो अब इसको मैं इसको बाँध के रखूँगा जुमा तक, जुमा के दिन दिखाऊँगा मैं आप लोगों को पूरा प्रोसेस। इसको फ़िलहाल मैं ऐसे ही थोड़ा बहुत इसको बाँध के रखूँगा और पेन किलर दूँगा जिससे इसको दर्द कम हो जाएगा, तो वो मैं करूँगा। फ़िलहाल मैंने दवाई ववाई ये देख लीजिए, मोनोसेफ है, मेलोनेक्स है, तो ताकती दवा है इसके लिए, विमराल भी मैंने लाया कमज़ोर ना हो जाए तो, और और एनरोफ्लॉक्सिन है, तो ये दवा मैंने लाया है इसी के लिए। तो इसको फ़िलहाल इंजेक्शन विंजेक्शन करेंगे, इसका आराम, इसको आराम मिलेगा। तो फ़िलहाल मैं इसको बांध के रखूँगा, तो मैं अकेला हूँ, तो इसको मैं फ़िलहाल बांध बाद में दिखाता हूँ आप लोगों को मैंने इसको कैसे बांधा है ये। फ़िलहाल मैं फ़िलहाल मैंने दोस्तों इसको जुगाड़ के तौर पर ये जुगाड़ किया है ताकि इसकी टांग सीधी रहे फ्राइडे के दिन तक। फ्राइडे के दिन पापा भी घर में है और भाई भी घर पे है, तो इसको हम अच्छी तरीके से ये बांधेंगे। फ़िलहाल मैंने इसको टांग सीधी रखी है ताकि इसकी टांग टेढ़ी ना हो जाए। तो देखो ये कमज़ोर हो गया सुबह से ही, इसको कि क्या हालत हो गई है। बड़ा दुख हुआ है मुझे दोस्तों, मुझे बड़ा दुख है इस वक्त। इसको मैंने अब फ़िलहाल इसको थोड़ा बहुत दवाई भी मैंने अब दी, पेन किलर भी दिया, इसको आराम मिलेगा रात को। तो फ़िलहाल मैंने जुगाड़ के तौर पर इसको ये टांग सीधे रखने के लिए ये जुगाड़ किया है फ्राइडे के दिन तक। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको फ्राइडे के दिन में दिखाऊंगा अच्छी तरीके से इसको हम कैसी ट्रीटमेंट करेंगे और कैसे मतलब ये जोड़ बराबर लाएंगे। इसको हेल्प की ज़रूरत है, एक अगर एक बंदा इसको पकड़ेगा दूसरा बंदा आराम से इसको जुगाड़ कर सकता है, आराम से इसको बंदिश कर सकता है। तो फ़िलहाल फ़िलहाल मैंने इसको किया, इसको जुमा के दिन तक आराम मिलेगा। तो दो कल भी इसको इंजेक्शन में लगाऊंगा यही पेन किलर, जिससे आराम इसको मिलेगा। तो देखते हैं क्या प्रोसेस रहेगा।